हेलो फ्यूचर आफिसर्स, कैसे हैं आप लोग? वेलकम टू प्रशस्ती सिविल सर्विसे से केड़ी जैसा कि हम जानते हैं, हम यूनिट सेविन बढ़ रहे हैं यूग कल हमने यूनिट सेविन का टॉपिक शिख शुरू किया था जिसका पहला टॉपिक सेल हम कम्प्लीट कर चुके हैं आपको उस लेक्चर की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी आज से हम सेकेंड टॉपिक यानि की डाइजेशन शुरू करने जा रहे हैं डाइजेशन कई प्रकार सा उससे होता है वो आपको और्गनिसम्स चू और्गनिसम्स डिफर करता जाता है लेकिन चुकि हमें किवन हुमन डाइजेशन पढ़ना है इसलिए हम अपने सिलिपस या आपके टॉपिक सेंट्रिक होके पढ़ाई करेंगे आगे बढ़ते ही चले अब सबसे पहले एक सवाल आता है कि हमें डाइजेशन शुरू करना है तो ये डाइजेशन है क्या तो डाइजेशन पार है नूट्रिशन का डाइजेशन पार है नूट्रिशन नूट्रिशन क्या है नूट्रिशन का मतलब होता है किसी पोशन Nutrition का मतलब क्या है? Potion तो यदि हम nutrition की बात करें तो इसकी definition क्या बनती है? Nutrition का मतलब है Taking of food खाने और हमें खाना जो हम खाना खा रही है उसको simple absorbable form में convert करना nutrition होता है जो हमने खाना खाया है वह है एक simple organism simple आपके nutrition simple particles में convert होना ही nutrition कहलाता है ठीक है? Intake of food and changing it into simple absorbable form is known as nutrition ओके चलें, आगे करते हैं अब nutrition जब होने human में बात कर देंगे या animal में बात कर देंगे तो इस ना holozoic type of nutrition holozoic कैसा है? holozoic nutrition होता है अब holozoic nutrition क्या है वही simple कि हम अपना food स्वयम नहीं बनाते हैं animals अपना food स्वयम नहीं बनाते हैं depends on plants directly or indirectly for their food है ना? जैसे हम जानते हैं कि plants जो होते हैं वह स्वपोशी होते हैं वह अपना खाना खुद बनाते हैं लिकिन जो animals होते हैं humans होते हैं depends on plant for their food उसी ताइप के nutrition को कहा जाता है holozoic nutrition आगे बढ़ते हैं अगर हम human nutrition की बात करें या human nutrition की बात करें तो यह पाच पार्ट में divided होता है पाच सरीके से यह होता है कौन को हम से पाच सरीके हैं तो देखें शुरू से करते हैं पहले हम सबसे पहले क्या खाते हैं खाना खाते हैं digestion के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं खाना खाते हैं तो जो हम खाना खाते हैं उस पहली process को कहा जाता है ingestion क्या कहा जाता है उसे ingestion right ingestion को और क्या कहा जाता है अन्थर ग्रहण, थिक्हएं खाना खाना, mensen सेशकेंड जो प्रोसेस होते ही, जब हम खाना खाते है, तो वह घाना हमारे ऐसोफऑडस आहारना लेखेवे ह्मारे पेच तक जाता है वहाँ से पूरी elu गीजिशिन की प्रोसेस करता है राइट सचेकेंड प्रोसेस क्या एडाइएशिन से गयिया है डाइझेशन डाइशिन को क्या कहा लेता है पाचन पाचन पहले हमसे खाना खाया दुबारा प्लिषरे स्टेपट से पर दाइजेशन हुआ। ठीम के थार्ड धाट किरें जिस्का ये खाया है उसका अकशल रशक्राक के आपक की आपका से Woah आप शोषित हमतलब क्या है हमारे खाने में जो भी इंपोर्टिंट मिन्रेल्स बिटेमिंस कार्बोवाइट्रेट्स जो भी खाना हमने खाया हुआ है वह हमारे शरी में अफ्शोषित होगा एब्सॉब होगा राइट यह तीन स्टेप के बाद चौथा स्टेप क्या है स्टेप का जाता है है हंदी में इसे कहा जाता है सवांगी करन सवांगी करन सभी करन यह हमारे शरीत मीलेगा हमारे शरीत के अंतर लिया हूए था जो भोज़न हमने लिया हुआ था तो भोज़पदात हमने लिये हुए थे वे हमारे शरीप में जाके assimilate होंगे स्वांगी करन होगा इनका और अंग में आखरी प्रॉक्सिस होती है थैवर्टी है Ejection Ejection याने भोज-त्याग भोज-त्याग जिसे हम excretion भी कहते हैं भोज-त्याग खाना हमारे शरीप से बाहर जाने वाला है जिसे हम भोज-त्याग Ejection कहते हैं तो यह 5 इसे हों कांकांसी Ingestion खाना अंगरें दूसरा Digestion पाचन तीसरा Absorption और शोर्षन तीर चौथा Assimilation स्वांगी करने और पाचवा Ejection इन पाच तरीकों से इन पाच प्रॉसस से हमारा हमारा Nutrition या इसे हम Potion कहते हैं वह कंप्रीट होता है अब यहां पर हमें पढ़ना जाता है तो हमें क्या पढ़ना है तो हमारा जैसे की टॉपिक है digestion हमारा focus digestion पर होने वाला है यह सारी जीज़े इसी के अंतर में पढ़ी जाएगी चले तो आगे बढ़ते हैं अब जब वह दाइजेशन की बात करने वाले हैं तो digestion के लिए हमारे शरीर में कौन-कौन से और जो digestion में हेल्फ करेंगे और वह जो ऑर्गन है जो हमारे digestion में हेल्फ करने वाले हैं उन सभी इस ओर्गन्स को मिलाने विए सिस्टम मनता है उसे हम डाइजेस्टिव सिस्टम है क्या जहते हैं उसे हम डाइजेस्टिव सिस्टम पाचन संग डाइजेस्टिव सिस्टम है तो डाइजेस्टिव सिस्टम के कौन-कौन से पार्ट है है ना नेक्स्ट क्या है डाइजेस्ट सिस्टम है वह शुरू होता है अलिमेंटरी कनाल से किस से शुरू होता बैचो शुरू होता है अलिमेंटरी कनाल से अलिमेंटरी कनाल से और कहां तक जाता है यह जाता है एनस तक ठीक है एक 9 मीटर से 9 मीटर लंबी एक कैनाल है जो हमारे शवीर के अंदर पाई जाती है जिसमें मुख माउट से लेकर एनस तक सारी चीज़े आती है या इसको हम और अच्छे से करें तो यह कह सकते है यह जो डाइज़ेश्टिव सिस्टेम है वो माउट से एनस तक है और यह पूरा पार्ट इसका है यह पूरा पार्ट इसका है एलिमेंटरी कैनाल का यह पूरा पार्ट इसका है एलिमेंटरी कैनाल का और एलिमेंटरी कैनाल क्या है आज से 9 मीटर लंबी एक कैनाल है एक नली है जो हमारे शरीप में पाई जाती है जिसके अलग-अलग पार्ट होते हैं कौन-कौन से पार्ट होते हैं अब हम यह देख लेते हैं इसके पार्ट कौन-कौन से हैं तो इसका एक पार्ट है माउट माउट जिसे हम मुख कहते हैं माउट है ना मुख जिसे हम अंदर खाना खाते हैं यह माउथ है, फिर क्या आता है, नेक्स का बकल क्याविटी, जिसे हम मुख गुहा कहते हैं, बकल क्याविटी, जिसे हम मुख गुहा कहते हैं, मुख गुहा के भी पार्ट है, मुख गुहा में क्या क्या आता है, तो मुख गुहा में आता है, यह मुख गुहा कहीं जाती है, यहां आता है तीज, दान, सलाइवा, लार और टंग, जीव ठीक है? यह है हमारी बतल क्याविटी मुख गुहा आगे बढ़ते हैं और क्या पार्ट है इसके बतल क्याविटी के बार? फिर आता है आपका इसोफेगल इसोफेगल, इसोफेगल, इसोफेगल को क्या कहा जाता है इसोफेगल को कहा जाता है अंड प्रडाली इसोफेगल, इसोफेगल के बाद यह जहां से हमारा खाला यह बलिश अंदर जाता है यह जो नली है इसी को हम ईसो फेगस कहते हैं, ईसो फेगस के बाद क्या आता है, इस चमक, इस चमक क्या आता है, पेट भर गया, पेट भर गया, पेट खाली है, भूग लगी है, ठीक है, तो ये होता है, फिर इस चमक, इस चमक के बाद खाना अगा जाता है, ये जो सीक्वेंस हमने लिखा ह हुआ है हमारा जो food है body के अंदर इसी sequence में travel करता है ठीक है तो फिर इस चमक के बाद खाना जाता है इस चमक के बाद खाना जाता है small intestine में यानि की छोटी आथ में हमारा खाना चोटी आथ में जाता है पेज के बाद इसके बाद next small intestine के बाद खाना जाता है इस चोटी आथ में जाता है बड़ी आथ और बड़ी आथ के बाद संपूर्ण पाचन होके हमारा खाना एनस यानि की गुदा के द्वारा बाहर रिकर जाता है जिसे हम ingestion किते हैं ठीक है तो इस तरीके से हमारा digestive system divided होटा है इसके आगे हम अपने next lecture में देखेंगे जहां पर हम इन ही साले जो organism organ से इनको detail में पढ़ेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब थैंक्यू, जैह हैं